तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग हैं nalanda में। तो nalanda खंडहर के आगे हम लोग जा रहे हैं, जिसे black buddha कहते हैं। मैंने कभी देखा नहीं है, आज पहली बार देखने वाला हूं और आप लोगों को दिखाने वाला हूं। और यहाँ से nalanda खंडहर से दस रुपया पर पर्सन भाड़ा है। तो चलते हैं।
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
ये देखिए खंडहर के पीछे हम लोग आए हैं।
It's true.
ये black buddha आ गया है, जा रहे हैं इसके अंदर। तो गाइज ये हम लोग black buddha के पास आ गए और अभी इसके अंदर हम लोग जा रहे हैं। देखते हैं बुद्ध भगवान की कैसी मूर्ति है अंदर। मैं फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ। ये जस्ट ये खंडहर के ये पीछे का साइड है। हमें लगा कि बहुत दूर होगा, लेकिन हमारा पोपट हो गया। ये पीछे का साइड है, ज़्यादा दूर नहीं है। चलिए देखते हैं क्या क्या प्रतिमा यहाँ पे है। ये आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये मैं आ गया हूँ। यहाँ पे नलका लगा हुआ है, आप आते हैं तो हाथ मुंह यहाँ धो लें, उसके बाद अंदर जाएं। हम लोग ने धो लिया, अब अंदर जा रहे हैं।
एक ग्रामीण जनता लोग उनको तेलिया बाबा कहते हैं। वो देख रहे हैं कमल का आसन सात तरफ बैठे हुए हैं, पांच नीचे धंसा हुआ है। ग्रामीण जनता लोग तेलिया बाबा की पूजा करते हैं, इसलिए जिस बच्चे को सूखा रोग हो जाता है, हाँ, तो उनका तेल चढ़ता है, तो तेलवा लगाने से कल्याण होता है।
ये क्या चीज़ है? कमल का फूल है।
हाँ, कमल का फूल आसन है,
अच्छा, ये एक है बाहर में और अच्छा
दो है बाहर, पांच अंदर है,
पांच अंदर है।
अंदर है।
ये कितने साल पुरानी होगी प्रतिमा?
दो हजार वर्ष पुराना है।
ये दो हजार साल पुराना है।
तो गाइज़ ये black buddha की जो मंदिर है, यहाँ से हम लोग अभी बाहर निकल रहे हैं। ये दो हज़ार साल पुराना मूर्ति आप लोगों ने देखा, जिस पूरा का पूरा ये मूर्ति काला है, इसलिए इसे black buddha कहा जाता है यहाँ का। और आपने देखा कि कमल के फूल पे इनका आसन है, जो कि दो बाहर है और बाकी सब जो है उसका अंदर है, जैसा वो चाचा ने बताया। तो मैं मिलूँगा अपने अगले वीडियो में आपको, तब तक के लिए बाय बाय।